Petrol versus electric scooter, कौन सा स्कूटर आपको लेना चाहिए ये डिपेंड करता है टोटली आपके यूजेज, आपके बजट के ऊपर। और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप समझ जाएंगे कि कौन सा Electric scooter या फिर Petrol scooter आपके लिए बेस्ट है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीप और आप देख रहे हैं फ्रेम Story. इन जनरली आपको रोड पे सबसे ज़्यादा जो Petrol scooter देखने को मिलते हैं उनमें से है जुपिटर 125, जिसे आप एक लाख बीस हज़ार रुपये में खरीद सकते हैं ऑन रोड। होंडा एक्टिवा जिसका ऑन रोड प्राइस है एक लाख सत्रह हज़ार रुपये, एक्सेस 125 जिसका प्राइस है एक लाख बारह हज़ार रुपये, वहीं टीवीएस की एंटॉर जिसका प्राइस है एक लाख दस हज़ार रुपये। वहीं अगर आप दोस्तों हम बात करें स्कूटर में जो ऑप्शंस अवेलेबल हैं राइट now आपके पास, तो नंबर वन पर जो है वो है Ola S one pro second generation, जिसके लिए आपको एक लाख साठ हज़ार रुपये तक खर्च करने पड़ सकते हैं। वहीं बजाज चेतक के लिए भी आपको सेम अमाउंट एक लाख साठ हज़ार रुपये खर्च करने पड़ेंगे। एथर के लिए आपको एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये खर्च करने पड़ेंगे और T V S I cube S के लिए आपको एक लाख पचपन हज़ार रुपये खर्च करने पड़ेंगे। और अंत में मेरा फेवरेट जो है हीरो वीडा वी वन, जिसके लिए अभी आपको एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये खर्च करने पड़ेंगे। बट इस वीडियो में मैं आपको डिस्काउंट और कैशबैक की बात नहीं करूंगा। कुछ जो है वेरिएंट Electric scooter पर आपको काफ़ी सारे कैशबैक ऑफर्स आपको मिल जाएंगे, वो आप जाके खुद से चेक कर सकते हैं। तो मोटा मोटा अगर आप हिसाब लगाओगे तो Petrol scooter की टॉप वेरिएंट को खरीदने के लिए आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये खर्च करने होंगे। वहीं Electric scooter के टॉप वेरिएंट के लिए आपको मैक्सिमम एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये खर्च करने होंगे। तो मोटा मोटा पैंतालीस हज़ार रुपये का डिफरेंस निकल के आता है। अब पॉइंट ये है कि क्या आपको 2024 में एक स्कूटर के लिए पैंतालीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा खर्च करना सही रहेगा या फिर नहीं, तो ये आपके यूसेज पे डिपेंड करता है। एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। पैंतालीस हज़ार रुपये का अगर आप पेट्रोल अपने Petrol scooter में डलवाओगे तो आपको मिलेगा साढ़े चार सौ लीटर पेट्रोल, जिसमें अगर आपको एक लीटर पेट्रोल की एवरेज पचास किलोमीटर सपोज करते हो तो साढ़े चार सौ लीटर इंटू पचास किलोमीटर यानी कि बाईस हज़ार पाँच सौ किलोमीटर की आपको रेंज निकल के मिलती है। अब एक स्कूटर को अगर आप डेली यूज़ करते हैं अपने ऑफिस जाने के लिए, मार्केट जाने के लिए, या बैंक जाने के लिए, ट्यूशन जाने के लिए, या फिर किसी या फिर बस स्टैंड या फिर मेट्रो स्टेशन पर किसी रिलेटिव को छोड़ने के लिए, पिक करने के लिए, और पर डे आपका मैक्सिमम टू मैक्सिमम पचास किलोमीटर जो है स्कूटर का यूज़ हो ही जाता है। तो अगर आप मंथली देखोगे तो आपका स्कूटर जो है वो पंद्रह सौ किलोमीटर आपका यूज़ होता है। इसको अगर आप बाईस हज़ार पाँच सौ से डिवाइड करोगे तो आपको मिलता है पंद्रह महीने, यानी कि पैंतालीस हज़ार रुपये का पेट्रोल आप पंद्रह महीने में खर्च कर दोगे अगर आप पचास किलोमीटर अपने स्कूटर को पर डे यूज़ करते हो तो। अब बात करते हैं आफ्टर सेल्स एंड सर्विस की और मेंटेनेंस की। तो Petrol scooter में आपको तीन महीने सिर्फ नाम की फ्री सर्विस देखने को मिलती है, जिसमें भी आपको लुब्रिकेंट और अदर थिंग्स के नाम पे आठ सौ से हज़ार रुपये ठग लिए जाते हैं। वहीं ईवी में आपको कोई फ्री सर्विस नहीं मिलती, लेकिन Petrol scooter को आपको हर तीन महीने में जो है तीन हज़ार किलोमीटर या ढाई हज़ार किलोमीटर पर सर्विस कराना पड़ता है, जिसकी पहली सर्विस में आपको थोड़ा कम खर्चा आता है, लेकिन उसके बाद जब जो है कुछ पार्ट्स चेंज होते हैं जो कि हर Petrol scooter में ही चेंज होते ही हैं, जैसे आप सपोज़ कीजिए जैसे कि एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर वगैरह वगैरह, टाइमिंग चेन वगैरह, कई कई सारे पार्ट्स होते हैं जो आपको पेट्रोल व्हीकल में हर टाइम के अकॉर्डिंग जो है वो आपको चेंज कराने ही कराने होते हैं, जिसका खर्चा करीब करीब छः हज़ार रुपये तक या फिर उससे भी ऊपर चला जाता है। वहीं Electric scooter में आपको सर्विस के लिए आपको चार हज़ार से लेकर छः हज़ार किलोमीटर पर आपको सर्विस करानी होती है, जिसमें Electric scooter का अगर आप सर्विस का खर्चा देखोगे तो उसमें ऑलमोस्ट जो है वो हाफ ही होता है, यानी कि पाँच सौ से सिर्फ आठ सौ रुपये में आपके एक Electric scooter की सर्विस अच्छे से हो जाती है। और वहीं Electric scooter में कोई मूविंग पार्ट नहीं होता, तो कोई वाइब्रेशन भी नहीं होती, तो कुछ पार्ट चेंज कराने की भी जरूरत नहीं पड़ती, जिससे Electric scooter का मेंटेनेंस का खर्चा जो है वो। अब बात करते हैं दोस्तों Petrol scooter के खर्चे के लिए। तो पचास किलोमीटर अगर आप पर डे अपने स्कूटर को चलाते हो, petrol scooter को, और हंड्रेड रुपीज़ का उसमें पेट्रोल लगता है, तो मंथली दोस्तों जो है आपको अपने स्कूटर के लिए पचास के हिसाब से आपको हंड्रेड और थ्री थाउजेंड पर मंथ आपको खर्च करने पड़ेंगे अपने petrol scooter के लिए, जो कि साल का होता है छत्तीस हज़ार रुपये, ठीक है। और आपको तीन चौक बारह यानी कि चार सर्विस आपको जो है मिनिमम करानी पड़ेगी अपने petrol scooter की, जिसमें आपका कुछ पार्ट्स भी चेंज होते हैं टाइम टू टाइम, तो जिसका आप कॉस्ट जो है मोटा मोटा रख सकते हो करीब करीब बीस हज़ार रुपये, जिसमें आपकी सारी सर्विस हो जाएंगी, सारे पार्ट्स चेंज हो जाएंगे और सारा कुछ होगा आपका ऑथराइज सर्विस सेंटर से। तो करीब छत्तीस हज़ार रुपये का आपका फ्यूल जा रहा है, बीस हज़ार रुपये का आपका जो है मेंटेनेंस जा रहा है साल का। ये मेंटेनेंस मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि कई बार जो है कई सारे पार्ट चेंज होते हैं। मैं फिर से बता रहा हूँ, जैसे कि air filter, oil filter, lubricant और कई सारी जो चीज़ें और भी हैं जो मुझे अभी याद नहीं आ रही इस वीडियो के लिए, ठीक है। तो आप मोटा मोटा बीस हज़ार रुपये का खर्चा प्लस छत्तीस हज़ार रुपये का पेट्रोल पचास किलोमीटर पर डे के हिसाब से आपको लगता है ईयरली एक साल का, यानी कि छत्तीस और बीस छप्पन हज़ार रुपये आपका पर ईयर जो है आपका खर्चा आ रहा है petrol scooter को मेंटेन करने का। वहीं दोस्तों अगर आप बात करें electric scooter की, तो electric scooter में आपको चार हज़ार से छः हज़ार किलोमीटर के बीच में सर्विस करानी पड़ती है, जिसके लिए अगर आप पचास किलोमीटर पर डे अपने electric scooter यूज़ करते हैं तो तकरीब तकरीब आपको जो है साल में तीन सर्विस करानी पड़ेंगी, यानी कि कुछ आप लगा लीजिए मोटा मोटा हिसाब किताब तो अट्ठाईस सौ से तीन हज़ार रुपये का खर्चा होगा। और वहीं अगर आप उसमें जो है चार्जिंग का भी थोड़ा पैसा लगा देते हैं, थोड़ा कुछ एक्स्ट्रा मेंटेनेंस का लगाते हैं, तो दो हज़ार एक्स्ट्रा लगा लीजिए, यानी कि आपको करीब करीब चार हज़ार से लेके पाँच हज़ार रुपये का खर्च आएगा electric scooter में। यानी कि मोटा मोटा पाँच हज़ार मान के चलिए कि electric scooter में जो मेंटेन करने में आपको आ रहा है पर ईयर का खर्चा आ रहा है वो आ रहा है पाँच हज़ार का, petrol scooter में आ रहा है करीब करीब पचपन हज़ार रुपये का, ठीक है, यानी कि पचास हज़ार रुपये ज़्यादा का खर्चा आ रहा है petrol scooter में। वहीं आप फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा एक्स्ट्रा खर्च कर, कर, करने पड़ेंगे आपको अगर आप एक electric scooter लेते हो, जो कि आपको पहले ही पेमेंट करनी पड़ेगी। वहीं अगर दोस्तों डिफरेंस देखोगे दोनों में, petrol scooter में electric scooter में, तो अगर आप पाँच साल के बाद देखते हो तो पर ईयर आपने पचपन हज़ार रुपये खर्च करे हैं petrol scooter के लिए, तो पाँच साल के हिसाब से आपका खर्चा होता है, मैं आपको कैलकुलेट करके बताऊं अगर मेरे पास कैलकुलेटर भी नहीं है, मतलब आप फिर भी देख लो पचपन इंटू फाइव यानी कि कितना होता है, पचपन पच्चीस, ढाई लाख वो और पच्चीस वो, यानी कि दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये का आपका खर्चा आता है petrol scooter का, अगर मेरी कैलकुलेशन ठीक है तो। अगर ठीक नहीं होगी तो स्क्रीन पे दिख जाएगा क्या कैलकुलेशन है, ठीक है। दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये का पाँच साल में आपका खर्चा आ रहा है petrol scooter को मेंटेन करने का। वहीं अगर आप electric scooter में देखोगे कि क्या पार्ट्स चेंज होंगे क्या पार्ट्स चेंज नहीं होंगे, तो उसमें वाइब्रेशन कुछ होती नहीं है, ज़्यादा पार्ट्स कुछ चेंज होता नहीं है, ठीक है। तो पाँच साल में अगर आप फिर भी मान लो कि पूरी हंड्रेड परसेंट आपकी बैटरी चेंज होती है, जिसमें आपको कॉस्ट लगेगा, ठीक है, तो पाँच हज़ार रुपये से मेंटेनेंस का आपका पाँच साल का होता है पच्चीस हज़ार रुपये, मैक्स टू मैक्स आपकी जो है डेढ़ लाख रुपये का स्कूटर है तो चालीस हज़ार रुपये की आपकी बैटरी चेंज होगी, मैक्स टू मैक्स वैसे तीस हज़ार रुपये में हो जानी चाहिए पाँच साल के बाद।
बट फिर भी आप तीस तीस हज़ार, चालीस हज़ार रुपये लेके चलिए तो चालीस हज़ार रुपये आपका बैटरी का खर्चा और पच्चीस हज़ार रुपये की आपकी जो है मेंटेनेंस, जिसमें आपकी जो है सारा कुछ आ जाता है, इलेक्ट्रिसिटी, चार्जिंग और मेंटेनेंस वगैरह सारा कुछ। तो पच्चीस हज़ार आपका मेंटेनेंस पाँच साल का और चालीस हज़ार वो, तो पच्चीस और चालीस कितना होता है, पैंसठ हज़ार रुपये आई थिंक, ठीक है, पैंसठ हज़ार रुपये आपका आ रहा है। आप सत्तर लगा के चलो, सत्तर हज़ार रुपये आपका खर्चा आ रहा है पाँच साल के बाद एक Electric scooter को मेंटेन करने का, और पाँच साल में आपका Petrol scooter का खर्चा आता है लगभग तीन लगभग दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये खर्चा, ठीक है। तो अगर आप पाँच साल तक अपने Electric scooter को यूज़ करोगे तो पचहत्तर हज़ार रुपये खर्चा, और Petrol scooter यूज़ करोगे तो दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये। यानी कि देखो मोस्टली जो है अगर आप ये कैलकुलेशन देखोगे तो पचास हज़ार, पचास किलोमीटर पर डे के हिसाब से मैंने लगाई है। अगर अदर एडवांटेज और डिसएडवांटेज देखोगे आप एक Electric scooter में तो पैंतालीस हज़ार रुपये तो आपको पहले खर्च करने पड़ेंगे। उसके बाद प्रैक्टिकल लाइफ में अगर आप देखोगे तो Electric scooter को आप जो है डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हो बहुत ईजिली, कोई दिक्कत नहीं है, सबसे कन्वीनियंट होता है। एक बार अगर आपने कोई भी इलेक्ट्रिक यूज़ कर लिया व्हीकल, उसके बाद आपको दोबारा पेट्रोल व्हीकल यूज़ करने का मन, मन ही नहीं करेगा। मतलब एक तो वाइब्रेशन नहीं है, एक्सलेटर जो है बहुत अग्रेसिव होता है, ओवरटेक आप इजीली कर सकते हो, बट उसके कुछ डिसएडवांटेज भी है। जैसे Petrol scooter में क्या है कि आप पेट्रोल किसी भी जो है स्टेशन से, किसी भी सर्विस स्टेशन से, किसी भी पेट्रोल पंप से जो है फ्यूल करवा सकते हो और आगे फिर ऑन द गो फिर आगे बढ़ सकते हो। लेकिन Electric scooter को आप सिर्फ जो है घर से ऑफिस, ऑफिस से घर या दुकान या फिर कोई भी आपका ट्यूशन है तो वहाँ के लिए फ्रिक्वेंटली, मतलब एक फिक्स्ड एरिया तक ही आप मूव कर सकते हो अपने Electric scooter को। तो अगर आप एक स्टूडेंट हो या अगर आप एक प्रोफेशनल वर्किंग हो तो आप एक Electric scooter ले सकते हो सेकेंडरी व्हीकल अगर आपको चाहिए तो। अगर आपको प्राइमरी व्हीकल चाहिए जिसमें आपको जो है सपोज 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर जाना हो या फिर one more than 150 kilometre जाना हो, तो आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि आप जो है एक पेट्रोल व्हीकल ही लें। वहीं अगर आपके पास ऑलरेडी एक स्कूटर है तो आप, मैं बोलूँगा कि सेकंड स्कूटर जो है आपका सेकंड ऑप्शन जो है आप Electric scooter का रख सकते हैं। वो ऐसे कि अगर आपको कहीं बाहर जाना है तो उसके लिए आप अपना Petrol scooter यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको जो है इन हाउस ही मतलब लोकल एरिया में थोड़ा घूमना फिरना अपने Electric scooter से तो वो आप ईजिली कर सकते हैं। वहीं मेंटेनेंस में आप जो है अपने Petrol scooter को किसी भी लोकल मैकेनिक शॉप से इजीली जो है रिपेयर करा सकते हैं, पार्ट चेंज करा सकते हैं, या फिर सर्विस सेंटर में भी पार्ट्स अवेलेबल होते हैं मोस्टली। Petrol scooter में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन Electric scooter में आप किसी दूसरे अनऑथराइज सर्विस सेंटर नहीं जा सकते, लोकल मैकेनिक के पास नहीं दिखा सकते। नई टेक्नोलॉजी है तो आपको वेट करना पड़ेगा। अगर कोई भी पार्ट चेंज होता है, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आपको जो है, आप ऑलरेडी देख रहे होंगे अगर आपके पास किसी दोस्त के पास Electric scooter है तो आपको लड़ना भी पड़ सकता है कई बार जो है ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, फोकस, फेसबुक वगैरह पे आपको कई सारे जो है फॉलोअप लेने पड़ेंगे अगर आपके एक इलेक्ट्रिक व्हीकल में कोई प्रॉब्लम आती है और अगर आपके एरिया में मतलब एक फिजिकली कोई सर्विस सेंटर अवेलेबल नहीं है तो। अदरवाइज़ ऐसा बहुत कम ही होता है, लेकिन आप देख रहे होंगे मार्केट में ओला है या फिर दूसरे काफ़ी ब्रांड्स हैं तो उनके साथ काफ़ी सारी प्रॉब्लम आ रही हैं। तो कंक्लूज़न ये है टोटल इस वीडियो का कि 2024 के अंदर अगर आपको एक सेकेंडरी व्हीकल चाहिए, अगर आपका डेली का अप डाउन करीब करीब 30 से 40 किलोमीटर से ज़्यादा का है, हाँ ठीक है, अगर आप जो है अपने एनवायरनमेंट को सेव करना चाहते हो, ठीक है, आप नई टेक्नोलॉजी यूज़ करना चाहते हो, आपको एक अग्रेसिव और एक परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए, आपको एक ऐसा स्कूटर चाहिए जिसको बच्चे, बूढ़े, महिला घर में सब यूज़ कर लें, तो आप एक Electric scooter की तरफ जा सकते हो। अगर आपको अपने पैसे भी सेव करने हैं तो मतलब आपको डेली जो है पेट्रोल का खर्चे का झंझट नहीं पड़ना, मतलब आपको रखना है कि कभी सौ का डलवाया कभी दो सौ का डलवाया, ऐसा अगर आपको कोई खर्चा नहीं चाहिए तो आप एक Electric scooter की तरफ जा सकते हो, ठीक है। या फिर अगर आपको अपने बच्चों के लिए चाहिए, अपनी वाइफ के लिए चाहिए, या फिर आपके लिए ऑफिस के लिए Electric scooter चाहिए या दुकान के लिए चाहिए, तो आप Electric scooter की तरफ जा सकते हो। वहीं अगर आप स्कूटर पे बहुत ज़्यादा लोड लेके आते हो कि 200 200 किलो से ज़्यादा का लोड आप अपने स्कूटर पे लेके आना चाहते हो, ठीक है, या फिर जो है मोर देन 100 किलोमीटर से ऊपर का आपको जो है ट्रैवल करना है और बहुत फ्रिक्वेंटली आपको जो है आना जाना पड़ता है अपने स्कूटर से कि सुबह गए फिर वापस आए फिर आए गए आए गए, यानी कि काफ़ी ज़्यादा आपका स्कूटर यूज़ होता है और आपको चार्जिंग करने का टाइम नहीं है और क्या कहते हैं आपको जो है हमेशा ऑन द गो आपको स्कूटर चाहिए। अगर कोई प्रॉब्लम, देखो गाड़ी है तो प्रॉब्लम तो आएगी, फिर वो चाहे ईवी हो चाहे पेट्रोल हो, दोनों में इक्वल ही आती है। ऐसा नहीं है कि Electric scooter में ज़्यादा प्रॉब्लम आती है या फिर Petrol scooter में ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। दोनों में सेम ही मतलब इक्वल ही प्रॉब्लम आती है। उसमें भी अगर दो बार ख़राब हो रहा है तो वो भी अगर दो बार ही ख़राब हो रहा है। बट ये है कि टेक्नोलॉजी वो पुरानी है पेट्रोल की, तो वो ईजिली मेंटेन हो जाता है, आप लोकल शॉप पे किसी भी कहीं पे भी दिखा सकते हैं। वहीं इलेक्ट्रिक में ऐसा नहीं है। तो एट दी एंड में यही बोलूँगा, आई होप कि आपको पता लग ही गया होगा कि अगर आपको बच्चों के लिए या फिर वाइफ के लिए या फिर अपने ऑफिस के लिए दुकान के लिए कोई स्कूटर लेना है सेकेंडरी या फिर लोकल के लिए आपको स्कूटर लेना है तो आप ईवी की तरफ जाइए। वहीं अगर आपको बहुत ज़्यादा हैवी लोड लेके आना, आपके पास टाइम नहीं है चार्जिंग का, आप चार्जिंग वाली जो है एक फ्रस्ट्रेशन अपने माइंड में नहीं रखना चाहते हैं और आप जो है पैंतालीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा एक्स एक टाइम में खर्च नहीं करना चाहते हैं, आपका जो है आना जाना भी बहुत कम एरिया में होता है और आपको जो है मतलब आम जनता से और पोल्यूशन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो आप एक Petrol scooter की तरफ जा सकते हैं। बट फ़र्क इतना ही है कि Petrol scooter की तरफ जाओगे तो पैंतालीस हज़ार रुपये आपको कम खर्च करने पड़ेंगे। नॉर्मल Petrol scooter भी आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये का पड़ेगा ऑन रोड दिल्ली में, और आप Electric scooter की तरफ जाते हैं तो आपको एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये तक खर्च करने पड़ेंगे। हालांकि कुछ लोगों को डिस्काउंट और ऑफर भी मिल जाते हैं, वो आप देख सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न है या फिर मेरे वीडियो से रिलेटेड कोई सुझाव या सजेशन है तो आप इस वीडियो पे कमेंट कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ अगर आप कुछ भी नहीं करोगे तो एटलीस्ट एक कमेंट करके मुझे बता ही सकते हो मेरा वीडियो कैसा था और नेक्स्ट वीडियो आपको कैसी होनी चाहिए। Thank you very much.